हेलो, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, गुड मॉर्निंग दोस्तों। G S WALE BHAIYA आपका हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करते हैं। तो दोस्तों हम लोग यहाँ पर जीएस की फुल प्रिपरेशन कराते हैं जो किसी भी एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल होती है। और इसी के रिगार्डिंग हम लोग दोस्तों पॉलिटी का सेक्शन चला रहे थे, जिसमें हम लोगों ने उपराष्ट्रपति तक बहुत अच्छे से पूरा कंप्लीट कर लिया है विद एमसीक्यूज और वन लाइनर, और मल्टीपल टाइम्स रिवीजन भी किया है, जो आप लोगों के लिए अपकमिंग एग्जाम के लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है। हमने जितने भी एमसीक्यूज और वन लाइनर वाले सेक्शन कराए हैं वो आप लोगों के लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है। तो दोस्तों उसको मस्ट है जाके देखना, आपका पूरा का पूरा सिलेबस रिवाइज हो जाएगा अगर आप हमारा जो है एमसीक्यूज और वन लाइनर वाला सेक्शन देखते हैं। और जाहिर सी बात है एग्जाम में एमसीक्यूज और वन लाइनर हम जितना प्रैक्टिस करते हैं उतना ही हमको एग्जाम में हेल्पफुल होता है। अब दोस्तों हम लोग अपने सेक्शन की ओर आगे बढ़ते हैं और केंद्रीय मंत्रिपरिषद को पढ़ते हैं, क्योंकि हम लोग अनुच्छेद 72 तक उपराष्ट्रपति बहुत अच्छे से कंप्लीट कर लिए हैं। अब अपने सेक्शन को शुरू करते हैं। तो दोस्तों केंद्रीय मंत्रिपरिषद में हम लोग सबसे पहले अनुच्छेद 74 पढ़ते हैं। दोस्तों अनुच्छेद जो 74 है, 74 है, इसको हम लोग पहले भी पढ़ चुके हैं जब राष्ट्रपति का पढ़ रहे थे। और इसमें यह कहा गया है कि अनुच्छेद 74 में राष्ट्रपति को सहायता और सलाह देने के लिए एक मंत्रिपरिषद होगी। दोस्तों अनुच्छेद 74 में इतना ही कहा गया था कि राष्ट्रपति को सहायता और सलाह देने के लिए एक मंत्रिपरिषद होगी, लेकिन फिर 42वां संविधान संशोधन इंदिरा गांधी की सरकार में होता है 1976। इसमें यह कह दिया गया है कि राष्ट्रपति को सहायता और सलाह देने के लिए मंत्रिपरिषद जो होगी ये जिसका प्रधान प्रधानमंत्री होगा, ठीक है, और राष्ट्रपति क्या करेगा, अपने कृत्यों का प्रयोग ऐसी सलाह के अनुसार करेगा ही करेगा। मतलब 42वें संविधान संशोधन 1976 में मंत्रिपरिषद की सलाह को राष्ट्रपति को मानने के लिए बाध्य कर दिया गया था। तो ठीक है, ये चीज हम लोग देखते हैं। इसको हम लोग यहां से समझ सकते हैं कि इंदिरा गांधी की सरकार में आपातकाल भी लगाया गया था और ये राष्ट्रपति पर बाध्यता का एक प्रकार था। तो ठीक है, फिर हम लोग अगला देखते हैं, चौवालीसवां संविधान संशोधन होता है मोरारजी देसाई की सरकार में 1978 में। ठीक है, अब इसमें क्या कहा गया है, जो हम लोग कहते हैं ना कि राष्ट्रपति को पुनर्विचार की शक्ति है, मंत्रिपरिषद के द्वारा जो बात बताई जाएगी, जो, अ, मतलब मंत्रिपरिषद के द्वारा जो प्रस्ताव पेश किया जाएगा, राष्ट्रपति उसको पुनर्विचार के लिए भेज सकते हैं। लेकिन पुनर्विचार के बाद जब वो विचार, अ, राष्ट्रपति के पास पुनः आता है तो राष्ट्रपति उस पर हस्ताक्षर करने के लिए बाध्य होंगे। ये ब-, एक बार पुनर्विचार की बात की गई थी चौवालीसवें संविधान संशोधन में। ठीक है, वही किया लिखा गया है कि राष्ट्रपति मंत्रिपरिषद की सलाह को पुनर्विचार हेतु भेज सकता है। इंदिरा गांधी ने बाध्यता बता दी थी कि इंदिरा गांधी में यह नहीं कहा गया था पुनर्विचार के लिए भेजेगा, इंदिरा गांधी में यह कहा गया था कि जो भी मंत्रिपरिषद भेजेगा राष्ट्रपति उस पर तुरंत का तुरंत उस पर हस्ताक्षर करेंगे। ठीक है, लेकिन, लेकिन इसमें कह दिया गया राष्ट्रपति एक बार पुनर्विचार के लिए भेज सकते हैं, परंतु पुनर्विचार के पश्चात दी गई सलाह के अनुसार कार्य करेंगे राष्ट्रपति। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन पूछा ही जाता है। अनुच्छेद 74 का ये पहला पॉइंट है और ये दूसरा पॉइंट है, हमको ये ध्यान देना है। और ये तीसरा पॉइंट आ जाता है क्या, मंत्रियों ने राष्ट्रपति को क्या सलाह दी।
है कि नहीं? यही मतलब मंत्रिपरिषद ने राष्ट्रपति को क्या सलाह दी, इसके खिलाफ न्यायालय में नहीं जाया जा सकता कि वाद दायर नहीं किया जा सकता, ना ही हम आरटीआई एक्ट के तहत, राइट टू इंफॉर्मेशन के तहत जा सकते हैं कि देखें भैया मंत्रिपरिषद जो है राष्ट्रपति को क्या सलाह दी है, है कि नहीं? ये सब भी नहीं जा सकते हम पूछने, ठीक है। तो यहाँ भी मंत्रियों के खिलाफ जो है न्यायालय में नहीं जाया जा सकता कि मंत्रिपरिषद ने राष्ट्रपति को ऐसी क्या सलाह दी है, नहीं पूछा जा सकता। लेकिन इसका एक अपवाद है अनुच्छेद 356 के तहत, जब किसी राज्य में संवैधानिक शासन लगाया जाता है, ठीक है, संवैधानिक आपातकाल लगाया जाता है, मतलब संवैधानिक तंत्र की विफलता में राष्ट्रपति शासन लगाया जाता है, ठीक है, उसके संबंध में हम ये पूछ सकते हैं कि मंत्रिपरिषद ने क्या सलाह दी थी और किस वजह से जो है वहां पर उस राज्य में जो है राष्ट्रपति शासन लगाया गया है। और ये कब कहा गया? एस आर बोम्मई केस में कहा गया। बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ये तीनों चीजें बहुत इंपॉर्टेंट, क्वेश्चन पूछा ही जाता है, हर एक अनुच्छेद से पूछा जाता है क्वेश्चन यहाँ पर, ठीक है। पूरा सेशन जो है टू द पॉइंट रहेगा, एग्जाम ओरिएंटेड रहेगा, फर्जी का कोई नहीं रहेगा, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं अनुच्छेद 75, अनुच्छेद 74 तो हो गया, अब अनुच्छेद 75 बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें यह कहा गया है कि इसको हम लोग राष्ट्रपति में भी पढ़ चुके हैं। अनुच्छेद 75 में कहा गया है कि प्रधानमंत्री की नियुक्ति कौन करेगा? राष्ट्रपति करेगा। प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति करेगा और अन्य मंत्रियों की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति करता है, लेकिन अपने मन से नहीं करेगा, प्रधानमंत्री की सलाह पर करता है। ये ध्यान दीजिएगा। मतलब राष्ट्रपति की नियुक्ति कौन करेगा? मतलब सॉरी, प्रधानमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति करता है। लेकिन प्रधानमंत्री के साथ गृह मंत्री, वित्त मंत्री है कि नहीं, कपड़ा मंत्रालय, इन सब के जो मंत्री होते हैं, अन्य मंत्रियों की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति तो करता है, लेकिन अपने मन से नहीं करता है, वो प्रधानमंत्री की सलाह पर अन्य मंत्रियों की नियुक्ति करता है। बहुत इंपॉर्टेंट, अनुच्छेद 75 में, 75 का पहला पॉइंट है, हमको ध्यान देना है ये, ठीक है। अनुच्छेद 75 का पहला क्या है? राष्ट्रपति प्रधानमंत्री की नियुक्ति करता है और अन्य मंत्रियों की नियुक्ति प्रधानमंत्री की सलाह पर करता है, ठीक। उसके बाद ये हमको देखना है, नाइन्टी फर्स्ट संविधान संशोधन हुआ था 2003 में। इसमें क्या किया गया था कि मंत्रियों की संख्या लोकसभा में कुल सदस्यों का 15% से अधिक नहीं होगी और इन 15% में प्रधानमंत्री शामिल होंगे। दोस्तों ये हमको ध्यान देना है। मान लेते हैं जैसे 550 सीटें हैं लोकसभा में, ठीक है, तो इसका 15% जो होगा, 15% जो होगा मंत्रियों की संख्या होगी, ठीक है। 15% से ज्यादा मंत्रियों की संख्या नहीं हो सकती है। ये कब व्यवस्था की गई? नाइन्टी फर्स्ट संविधान संशोधन 2003 में दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट पूछा जाता है। और इसमें यह भी पूछा जाता है प्रधानमंत्री सहित, ये बहुत इंपॉर्टेंट ध्यान देना, प्रधानमंत्री सहित ही इसमें ध्यान देना है, ठीक, ये हो गया। अच्छा, ये हम लोग पढ़ते होंगे कि मंत्री किसके प्रति उत्तरदायी होते हैं, मंत्रिपरिषद किसके प्रति उत्तरदायी होती है, ये भी अनुच्छेद 75 में कहा गया है। और इसका हमको ध्यान रखना 75(2 में कहा गया है कि मंत्री राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पद धारण करेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट ध्यान देना है, अनुच्छेद 75(2 इसका ध्यान देना है। अभी सबका नहीं ध्यान देना कि 75(1 में, 74(1 में, 74(2 में क्या कहा गया है, लेकिन इसका ध्यान देना है 75(2 में क्या कहा गया है और 75(3 में क्या कहा गया है, ठीक है।
तो पचहत्तर दो में क्या कहा गया है कि मंत्री राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पद धारण करेंगे, अर्थात मंत्री व्यक्तिगत रूप से किसके प्रति उत्तरदायी होंगे? व्यक्तिगत रूप से तो राष्ट्रपति के प्रति उत्तरदायी होंगे मंत्री, ठीक है, ये ध्यान देना है, क्योंकि मंत्री राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत का पद, पद धारण कर रहे हैं अपना, और इसीलिए उनका व्यक्तिगत उत्तरदायित्व तो राष्ट्रपति के प्रति हो जाता है, ठीक है। और ये मंत्रिपरिषद किसके प्रति उत्तरदायी है? पूरी की पूरी मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से यदि बात करेंगे तो लोकसभा के प्रति उत्तरदायी है। यहां ध्यान देना है कि मंत्री एकल रूप से, व्यक्तिगत रूप से किसके प्रति उत्तरदायी है? राष्ट्रपति के प्रति। क्यों? क्योंकि राष्ट्रपति के प्रसाद पद धारण कर रहा है वो, राष्ट्रपति जब चाहेंगे हटा देंगे, इसीलिए वो व्यक्तिगत रूप से एक मंत्री व्यक्तिगत रूप से राष्ट्रपति के प्रति उत्तरदायी होगा। लेकिन संपूर्ण मंत्रिपरिषद, एक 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 मंत्री सबको जोड़ देंगे और संपूर्ण मंत्रिपरिषद जो होगी वो किसके प्रति उत्तरदायी होगी? बहुत इंपॉर्टेंट है, लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होगी, ये ध्यान देना है, ठीक है। और ये ब्रिटिश परंपरा की देन है, ठीक है, पूरी संसदीय प्रणाली अपनी ब्रिटिश परंपरा की देन है, ठीक, ये चीज ध्यान देनी है। बहुत इंपॉर्टेंट है पचहत्तर दो और पचहत्तर तीन दोस्तों, ठीक है, और इसको पेट ओरिएंटेड क्लास में भी बताए थे और पचहत्तर तीन पूछा भी था इसमें, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। अब देखिए चौथा क्वेश्चन है, मतलब चौथा इसमें पॉइंट है शपथ। जो मंत्री होते हैं शपथ लेते हैं, तो शपथ वो किसके समक्ष लेते हैं? राष्ट्रपति के समक्ष लेते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। और शपथ किस अनुसूची में है? शपथ तीसरी अनुसूची में, हम लोग पहले भी पढ़ चुके हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। और किस प्रकार शपथ लेते हैं? वो अपने पद की और गोपनीयता की शपथ लेते हैं, कि ये नहीं कि मंत्रिपरिषद की बातें जो है उछाल दें इधर उधर, ठीक है, पद और गोपनीयता की शपथ लेते हैं। और यही मंत्रिपरिषद की बात इसी अभी हम लोग ऊपर पढ़ चुके थे ना अनुच्छेद चौहत्तर में कि मंत्रिपरिषद ने राष्ट्रपति को क्या सलाह दी है, इस पर वाद दायर नहीं किया जा सकता है। तो यहीं पर ये हम लोग इससे समझ सकते हैं पद एवं गोपनीयता की शपथ है, है कि नहीं? मतलब ये पद और गोपनीयता की शपथ लेते हैं, मतलब संवेदनशील मामला है यहाँ पर, ठीक है, ये हम समझ सकते हैं, ठीक, क्योंकि मंत्रिपरिषद का जो भी निर्णय होता है वो गुप्त ही रखा जाना चाहिए, ठीक है, और इसको साधारण जनता को जो है इस पर हस्तक्षेप नहीं किया जाना चाहिए, इसीलिए इसको वाद दायर करने से मना किया गया है। परंतु अनुच्छेद दो तीन सौ छप्पन के तहत यदि किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन लगाया जाता है तो किस आधार पर लगाया गया है, क्या वहां पर सलाह दी गई है राष्ट्रपति को, इसकी जांच की जानी चाहिए, इसके बारे में वाद दायर किया जा सकता है। ये बताइए, कहीं ऐसा तो नहीं कि मतलब अपनी मंशा के अनुसार अपने किसी राजनीतिक लाभ के लिए राष्ट्रपति शासन लगा दिया गया है, इस वजह से यहाँ पर यह प्रावधान किया गया है। तो यहां से उम्मीद है आपको ये समझ में आ गया होगा। शपथ कौन लेता है? रा-, शपथ राष्ट्रपति के समक्ष लेते हैं तीसरी अनुसूची के तहत। और राष्ट्रपति किस के तहत अनुसूची, किस के तहत शपथ लेते हैं? तीसरी अनुसूची नहीं, राष्ट्रपति अनुच्छेद 60 के तहत शपथ लेते हैं, उपराष्ट्रपति अनुच्छेद 69 के तहत शपथ लेते हैं, राज्यपाल अनुच्छेद 159 के तहत शपथ लेते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट तीन पॉइंट है, ये तीनों तीसरी अनुसूची के तहत शपथ नहीं लेते, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। ये हो गया हम लोगों का।
उसके बाद पांचवा पॉइंट है, यदि कोई मंत्री छह माह तक संसद के किसी सदन का सदस्य नहीं होता है तो वो छह माह बाद भी मंत्री नहीं रहेगा, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ कि जैसे कोई भी मंत्री अगर छह महीने तक वो संसद के किसी सदन का सदस्य नहीं होता है तो वो छह माह बाद मंत्री नहीं होगा। मतलब कोई भी अगर उसकी उम्र है तो मंत्री बन सकता है, ठीक है। अगर लोकसभा के लिए 25 साल से ज्यादा है, राज्यसभा के लिए 30 साल से ज्यादा है, अगर वो इसकी क्राइटेरिया को फॉलो कर रहा है तो वो मंत्री बन सकता है, बशर्ते उसको छह माह बाद संसद का सदस्य होना पड़ेगा, चाहे मनोनीत हो चाहे निर्वाचित हो, ठीक है। ये ध्यान देना हम लोगों को, ठीक। तो ये हो गया। और छठा पॉइंट है वेतन भत्ते। संसद वेतन भत्ता सांसदों का कौन निर्धारित करेगा भैया? संसद निर्धारित करेगी समय समय पर, और अनुसूची दो के अनुसार। अनुसूची दो में शप, सं, वेतन भत्ते हैं और अनुसूची तीन में शपथ है। तो ये सारी चीजें हमको ध्यान देना है, बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। अब ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, अनुच्छेद 77 भारत सरकार के कार्य का संचालन कैसे होगा, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, समझना है इसको। इसमें कहा गया है कि भारत सरकार की समस्त कार्यपालिकाई कार्यवाही का संचालन राष्ट्रपति के नाम से की हुई कही जाएगी। मतलब भारत सरकार का जो भी समस्त कार्यपालिकाई कार्यवाही होगी वो किसके नाम पर होगी? राष्ट्रपति के नाम पर। इसीलिए हम लोग देखते हैं कि जो अंतर्राष्ट्रीय संधियां होती हैं या जो अंतर्राष्ट्रीय व्यवहार होता है उसको प्रधानमंत्री तो करता है, लेकिन उस पर जो है वो राष्ट्रपति के नाम से ही की हुई कही जाती है, ठीक है, ये चीज ध्यान देना है। और राष्ट्रपति मंत्रियों के कार्यों के आवंटन हेतु क्या बनाएगा? नियम बनाएगा। बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान देना। राष्ट्रपति मंत्रियों के कार्यों का आवंटन नहीं करता है। मंत्रियों के कार्यों का आवंटन कौन करेगा? मंत्रिपरिषद का प्रधान जो होगा, प्रधानमंत्री करेगा कि गृह मंत्री आप ये करिए, गृह मंत्री के पास ये काम है, वित्त मंत्री के पास ये काम है, रक्षा मंत्री के पास ये काम है। तो मंत्रियों में कार्यों का आवंटन कौन करेगा? प्रधानमंत्री करेगा। लेकिन कार्यों के आवंटन से संबंधित नियम कौन बनाएगा? नियम राष्ट्रपति बनाता है। बहुत इंपॉर्टेंट है, ये ध्यान देना। क्वेश्चन यहां से पुटअप होता है दोस्तों, ठीक है, ठीक, ये चीज ध्यान देना है। तो अनुच्छेद 77 में ये चीज हो गई। अब हम लोग दोस्तों देखते हैं अनुच्छेद 78 बहुत इंपॉर्टेंट है, इसका भी ए बी सी याद रखना है, ठीक, इसका भी ए बी सी याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट पूछा जाता है। अच्छा, इसमें क्या है, अनुच्छेद 78 में राष्ट्रपति को जानकारी देने के संबंध में प्रधानमंत्री के कर्तव्य। ऐसा नहीं प्रधानमंत्री कुछ भी करेंगे, प्रधानमंत्री जो करेंगे राष्ट्रपति को बताएंगे, ठीक है। अनुच्छेद 78 में यही कहा गया है कि राष्ट्रपति को जानकारी देने के संबंध में प्रधानमंत्री को कर्तव्य। आखिर राष्ट्र का अध्यक्ष तो राष्ट्रपति होता है ना, सरकार का अध्यक्ष प्रधानमंत्री होता है, है कि नहीं? राष्ट्र का अध्यक्ष तो राष्ट्रपति होता है। राष्ट्र के भीतर जो जो भी कार्य होंगे राष्ट्रपति को तो अवगत होना ही चाहिए, उससे राष्ट्रपति को तो पता होना ही चाहिए। इसीलिए, और कार्य कौन करता है सारा? कार्य तो सारा प्रधानमंत्री करता है, क्योंकि वो वास्तविक प्रमुख होता है, है कि नहीं? तो जब वास्तविक प्रमुख होता है तो वास्तविक कार्य करेगा, लेकिन संवैधानिक प्रमुख तो राष्ट्रपति होता है ना, उसको पता होना चाहिए कि वाकई में हो क्या क्या रहा है, ठीक है। इसीलिए कहा गया है अच्छा 78 में राष्ट्रपति को जानकारी देने के संबंध में प्रधानमंत्री के कर्तव्य, ठीक है। तो प्रधानमंत्री का क्या कर्तव्य होगा भाई?
तो प्रधानमंत्री का क्या कर्तव्य होगा कि प्रशासन और विधान संबंधी मंत्रिपरिषद जितना भी निर्णय लेती है, जो भी सूचनाएं होंगी वो राष्ट्रपति को देगी। इसका बहुत बहुत बड़ी बड़ी लंबी चौड़ी लाइन है, लेकिन आपको यह ध्यान देना है प्रशासन और विधान संबंधी, मतलब प्रशासनिक संबंधी और नियम कानून संबंधी मंत्रिपरिषद का जो भी निर्णय होगा वो प्रधानमंत्री किसको बताएगा, राष्ट्रपति को इसकी सूचना देगा। अनुच्छेद 78 ए में कहा गया है, 78 ए में। अच्छा, 78 बी में क्या कहा गया है कि राष्ट्रपति मांगेगा यही सूचना, ठीक। 78 बी में क्या कहा गया, प्रशासन, ये देखिए प्रशासन यहां भी है और विधानसभा, ये विधान संबंधी होगा, ये सभा हटा दीजिए, विधान संबंधी कोई भी सूचना होगा जो राष्ट्रपति मांगेगा प्रधानमंत्री उसे देगा, ठीक है। राष्ट्रपति अगर प्रशासन संबंधी या विधान संबंधी कोई भी सूचना मांगता है तो प्रधानमंत्री का यह कर्तव्य होगा अनुच्छेद 78 बी के तहत वो राष्ट्रपति को सूचना से अवगत कराएगा। और अनुच्छेद 78 ए में क्या है, प्रधानमंत्री खुद अवगत कराएंगे, ये नहीं कि राष्ट्रपति पूछें, पूछना पड़े उन्हें, ठीक है। तो ए में क्या कहा गया है कि संघ की प्रशासन और विधान संबंधी कोई भी संबंधी सूचना होगी मंत्रिपरिषद की, वो सूचना राष्ट्रपति को देगा। अगर राष्ट्रपति को लग रहा नहीं दे रहा है तो अठहत्तर बी में क्या कह दिया गया है, अठहत्तर बी में बता दिया गया है कि राष्ट्रपति भैया मांग लेगा, देना तो पड़ेगा, ठीक, तो प्रधानमंत्री उसे देगा, ठीक है। अठहत्तर सी में ये एक चीज और इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है ये भी कि किसी विषय पर, मान लीजिए कोई विषय है या कोई भी मुद्दा हो, अगर किसी मंत्री ने, कोई मंत्री है वो ये सोच लिया है या वो उसका विनिश्चय है, मतलब मंत्री का कोई भी निर्णय अगर मंत्रिपरिषद ने उस पर विचार नहीं किया है तो राष्ट्रपति की अपेक्षा पर प्रधानमंत्री उसे मंत्रिपरिषद के समक्ष विचार के लिए रखवाएगा। मतलब कोई मंत्री ने कोई निर्णय लिया, कोई मंत्री कुछ विनिश्चय करता है, लेकिन मंत्रिपरिषद उस पर विचार नहीं करती है, तो अगर उस समय राष्ट्रपति चाहेगा कि इस मंत्री की बात को मंत्रिपरिषद के समक्ष रखा जाए तो वो प्रधानमंत्री से अपेक्षा करता है और प्रधानमंत्री उसे फिर मंत्रिपरिषद के समक्ष रखवाता है। मतलब किसी भी मंत्री की बात को नजरअंदाज नहीं किया जाएगा दोस्तों, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों हम लोगों ने केंद्रीय मंत्रिपरिषद बहुत अच्छे ढंग से पूरा इत्मीनान से फुल डिटेलिंग के साथ पढ़ लिया। अगर क्वेश्चन आता है इससे बाहर नहीं जाएगा दोस्तों, आप लोग विश्वास मानिए दोस्तों। अब इसके बाद हम लोग मिलते हैं अगले सेशन में प्रश्नोत्तर के साथ, क्योंकि प्रश्नोत्तर बहुत जरूरी होता है लगाना। प्रश्नोत्तर हमारी तैयारी में धार देने का कार्य करती है ताकि हम अपने एग्जाम हॉल में एग्जीक्यूट करने के लिए तैयार हों। और दोस्तों आप लोगों का एग्जाम ही है तो दोस्तों ज्यादा से ज्यादा आप लोग प्रैक्टिस सेट लगाया करिए। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको सेशन काफी पसंद आया होगा। सेशन को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और किसी भी प्रकार का कोई फीडबैक लगे या फीडबैक हो, कमी लगे तो तुरंत कमेंट बॉक्स में बताइएगा, उस पर तुरंत काम किया जाएगा। दोस्तों मिलते हैं अगले सेशन में। जय हिंद, जय भारत।